दिल्ली सरकार में मंत्री आतिशी ने शनिवार को एक प्रेस कॉन्फ्रेंस के दौरान कहा कि बीती रात केंद्र सरकार एक अध्यादेश लेकर आई। यह अध्यादेश लोकतंत्र और संविधान की हत्या करने के लिए लेकर आई है। ये सुप्रीम कोर्ट के फैसले के जरिए सीएम अरविंद केजरीवाल को मिली अधिकारियों की ट्रांसफर पोस्टिंग के अधिकार को छीनने का प्रयास है। उन्होंने प्रेस को संबोधित करते हुए कहा कि संविधान के अनुच्छेद दो सौ उनतालीस ए के तहत दिल्ली में एक चुनी हुई सरकार बनाई गई है। संविधान ने दिल्ली को एक विधानसभा दी। इस लिहाज से लोकतंत्र के सिद्धांत के आधार पर दिल्ली की चुनी हुई सरकार के पास ताकत है। साथ ही जिस जनता ने सीएम केजरीवाल सरकार को वोट दिया, उसकी इच्छा पर अमल करना उसकी जिम्मेदारी है। आतिशी ने केंद्र के अध्यादेश के खिलाफ हमलावर अंदाज में कहा कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को ये सहन नहीं हुआ कि सुप्रीम कोर्ट ने केजरीवाल को अधिकारियों के ट्रांसफर और पोस्टिंग का अधिकार दे दिया। इस बात को वो बर्दाश्त नहीं कर सके। इसका बदला लेने के लिए उन्होंने चोर दरवाजे से अध्यादेश लाया। रात के अंधेरे में अध्यादेश को लागू कर दिया। दिल्ली सरकार में मंत्री आतिशी ने कहा कि अधिकारियों की ट्रांसफर और पोस्टिंग को लेकर सुप्रीम कोर्ट ने कहा था कि केंद्र का आदेश गलत था। एक चुनी हुई सरकार के पास संवैधानिक ताकत है कि वो अफसरों की ट्रांसफर और पोस्टिंग अपने हिसाब से करे। आठ साल की कानूनी लड़ाई के बाद सुप्रीम कोर्ट ने कुछ दिनों पहले कहा था कि केंद्र सरकार का आदेश गलत था। सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि दिल्ली की चुनी हुई सरकार के पास अधिकार है। इस दौरान जो सिद्धांत सुप्रीम कोर्ट ने रखे हैं, उसमें बहुत साफ कहा गया है कि किसी भी राज्य सरकार की ताकत छीनी नहीं जा सकती। प्रेस कॉन्फ्रेंस के दौरान आतिशी ने इस बात का हवाला दिया कि अपने फैसले में शीर्ष अदालत ने लोकतंत्र के तीन सिद्धांतों का हवाला दिया था। अदालत ने कहा था कि दिल्ली की चुनी हुई सरकार के पास पूरी ताकत है। दिल्ली सरकार के पास है अफसरों की जवाबदेही की ताकत। एक चुनी हुई सरकार भ्रष्ट अधिकारियों के खिलाफ एक्शन ले सकती है। दिल्ली की जनता ने सीएम केजरीवाल को चुना है, इसलिए उनके पास ट्रांसफर पोस्टिंग का फैसला लेने का अधिकार है। लैंड, लॉ एंड ऑर्डर और दिल्ली पुलिस को छोड़कर उन्हें हर पहलू पर निर्णय लेने की ताकत है।